के इस वीडियो में हम लोग बारहवीं कक्षा के इतिहास विषय के चैप्टर नंबर पाँच के लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों पर परिचर्चा करेंगे। आज का पहला प्रश्न है, आइन ए अकबरी क्या है? आइन ए अकबरी क्या है अथवा आइन ए अकबरी से आप क्या समझते हैं? आपका उत्तर होगा आइन ए अकबरी। आइन ए अकबरी अबुल फजल के द्वारा लिखा गया एक पुस्तक है। यह अकबरनामा का तीसरा खंड है। इसे मुगलकालीन इतिहास की आत्मा कहते हैं। इस पुस्तक के पांच जिल्द है, मतलब पांच खंड है। जिल्द का मतलब खंड होता है या भाग भी होता है। इसके पहले जिल्द में या पहले भाग में शाही घराना और उसके विभिन्न विभागों के बारे में चर्चा है। इसके दूसरे जिल्द में मुगलकालीन सैन्य व्यवस्था के बारे में चर्चा है। इसके तीसरे जिल्द में मुगलकालीन कृषि और राजस्व व्यवस्था के बारे में चर्चा है। चौथे जिल्द में हिंदुओं के पर्व त्योहार, ग्रह नक्षत्र, दर्शन, चिकित्सा के बारे में चर्चा है। और पांचवें जिल्द में अकबर के द्वारा कही गई सूक्तियां और अबुल फजल के जीवन चरित्र के बारे में वर्णन है। दूसरा प्रश्न है, आइन ए दहशाला क्या है? ध्यान देंगे, प्रश्न है आइन ए दहशाला क्या है अथवा आइन ए दहशाला से आप क्या समझते हैं? आपका उत्तर होगा, ये आप लिखेंगे, आइन ए दहशाला महान मुगल बादशाह अकबर के द्वारा अपने वित्त मंत्री या अपने भूमि विभाग के अध्यक्ष टोडरमल के द्वारा लगान संग्रह करने के लिए या भूराजस्व इकट्ठा करने के लिए प्रारंभ की गई एक व्यवस्था थी। इस व्यवस्था के अंतर्गत पिछले दस वर्षों के लगान को, रिकॉर्ड को ध्यान में रखते हुए अगले दस वर्षों के लिए औसत के आधार पर लगान का निर्धारण किया जाता था। यह व्यवस्था अकबर के शासनकाल में 1570 इकहत्तर ईस्वी में लागू की गई। चूंकि अकबर ने इस व्यवस्था को टोडरमल के कहने पर लागू किया था, इसलिए इसे हम टोडरमल बंदोबस्त या टोडरमल व्यवस्था के नाम से भी जानते हैं। तीसरा प्रश्न है, मुगल काल में भूमि को कितने वर्गों में बांटा गया था? मुगल काल में भूमि को कितने वर्गों में बांटा गया था? आप लिखेंगे आइन ए अकबरी से पता चलता है या आइन में ए अकबरी में इस बात का वर्णन है कि मुगल काल में भूमि के चार वर्ग थे। मुगल काल में भूमि के चार वर्ग थे। नंबर एक, पोलज। पोलज सबसे ज्यादा उपजाऊ भूमि था। इस भूमि पर वर्ष में दो बार फसल को उगाया जाता था। दूसरा था परती। इस भूमि पर दो तीन वर्ष खेती होती थी और एक वर्ष इसे यूं ही छोड़ दिया जाता था। तीसरा है छच्छर। इस भूमि पर एक वर्ष खेती करता था किसान और अगले दो वर्षों या तीन वर्षों के लिए परती छोड़ देता था। और चौथा है बंजर। यह सबसे निम्न कोटि का भूमि था, इस पर किसी भी प्रकार का पैदावार नहीं होता था। चौथा प्रश्न है, मुगल कालीन कृषि उत्पादन में महिलाओं के भूमिका पर प्रकाश डालें। मुगल कालीन कृषि व्यवस्था में महिलाओं की भूमिका पर प्रकाश डालें। आप लिखेंगे, मुगल कालीन कृषि व्यवस्था में महिलाओं की भूमिका बड़ा ही महत्वपूर्ण था। मुगल कालीन कृषि व्यवस्था में महिलाओं की भूमिका बड़ा ही महत्वपूर्ण था। महिला पुरुषों के साथ कंधा से कंधा मिलाकर कृषि कार्य में सहयोग करती थी। जहां पुरुष केवल हल से खेतों की जुताई करते थे, वहीं महिला बुआई, कटाई, निराई, इसके अलावा फसल से दाना को अलग करने का काम करती थी। फिर भी महिलाओं के साथ समानता का दर्जा नहीं था, उनके साथ कई तरह से, कई प्रकार से भेदभाव किया जाता था। जैसे हम पश्चिमी भारत की बात करें तो पश्चिमी भारत में रजस्वला महिला को कुम्हार अपने चाक को या मिट्टी को नहीं छूने छूने देता था। इसी तरह पश्चिम बंगाल की बात कर ले, बंगाल की बात कर ले, तो मासिक धर्म चक्र के दौरान महिलाओं को पान के बगान में प्रवेश नहीं करने दिया जाता था। लेकिन इतना होने के बावजूद भी सामान्य तौर पर खेतीबाड़ी के अलावा सूत काटना, मिट्टी के बर्तन बनाना, मिट्टी को साफ करना, मिट्टी को गूंथना, कपड़ों पर कढ़ाई करना भी महिला का ही काम था। पांचवा प्रश्न है, जमींदार कौन थे? मुगलकालीन व्यवस्था में उनकी क्या भूमिका थी? <clears throat> जमींदार कौन थे? मुगलकालीन व्यवस्था में उनकी क्या भूमिका थी? आपका उत्तर होगा जमींदार राजस्व संग्रह करने वाले अधिकारी थे। जमींदार राजस्व संग्रह करने वाले कर्मचारी थे, अधिकारी थे। और मुगलकालीन व्यवस्था में जमींदारों की भूमिका बड़ा महत्वपूर्ण थी। आईन अकबरी में इस बात का विस्तार से वर्णन किया गया है। आईन अकबरी में लिखा है कि जमींदार प्रायः ऊंची जाति के ही हुआ करते थे। और जमींदारों के बारे में अबुल फजल ने लिखा है कि जमींदारों का पद अनुवांशिक होता था। जमींदार के अपने व्यक्तिगत जमीन भी होता था, निजी जमीन भी होता था। उस निजी जमीन को मिल्कियत कहा जाता था। जमींदार राज्य की ओर से अपने क्षेत्र के किसानों से कर वसूला करते थे। जमींदार का पद अनुवांशिक होता था। जमींदार वसूले गए कुल लगान में से एक बटा या यूं कहो दस परसेंट भाग अपने पास रख लेता था, बाकी नब्बे परसेंट सरकार के पास पहुंचा देता था। इसके अलावा जमींदार अपने क्षेत्र में हाट बाजार का भी आयोजन करता था, मेला लगवाता था, ताकि उस मेला में, उस हाट बाजार में किसान अपने पैदावार को बेच सके। और जमींदार अपने हैसियत के हिसाब से सेना भी रखते थे और आवश्यकता पड़ने पर समय समय पर राजा को सैनिक सहायता उपलब्ध कराते थे। तो ये रहा बारहवीं कक्षा के इतिहास के चैप्टर पांच के लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्न। आप लोग इसको एक दो बार सुन लेंगे और अलग एक कॉपी पर फेयर कर लेंगे और बार-बार उसे देखते रहेंगे, क्योंकि रटने से जितना अच्छा स्मृति चिन्ह अस्थायी नहीं होता है, उससे ज्यादा बार-बार देखने से, जितना बार हम किसी प्रश्न को देखते हैं या दोहराते हैं, उसकी स्मृति चिन्ह उतनी ही मजबूत हो जाती है। तो अगले वीडियो में हम लोग इतिहास पार्ट छह के लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को लेकर आएंगे। धन्यवाद।